हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रवि और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए 17 जून 2024 के Daily Current Affairs के क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब की ये पहली ऐसी क्लास होती है जहाँ पे आपको डेली के मोस्ट इंपॉर्टेंट 15 प्लस क्वेश्चन कराए जाते हैं कम टाइम में 100% रिजल्ट के लिए। और आपको एक और गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ कि वीडियो मैंने आप सभी के लिए दो नई चीज़ ऐड कर दी है। वो ये है कि आपको मैं हर दिन टॉपिक वाइज करंट अफेयर भी पढ़ाता हूँ। तो आज मैं आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर में Art and Culture के टॉप टेन क्वेश्चन कराने वाला हूँ। हर दिन एक नया टॉपिक होता है और इसी के साथ डेली जीके का बूस्टर भी चलाता हूँ, जिसमें कि मैंने आप सभी के लिए जीएस में Polity स्टार्ट करी हुई है। Polity में आज आपको मैं मौलिक अधिकार के टॉप टेन क्वेश्चन पढ़ाने वाला हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप करंट अफेयर क्लास मुझसे लेते हो, आप तो करंट अफेयर में एक्सपर्ट होने ही वाले हो, साथ साथ में जीएस में भी एक्सपर्ट हो जाओगे। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले पिछले कल जो मैंने आपको पंद्रह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाए थे उनका फटाफट से क्विक रिवीजन ले लेते हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ पर हुआ है? आंसर हो जाएगा इटली के फसानो शहर में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, वर्ष 2024 में पीएम मोदी 3.0 मंत्रिमंडल में सबसे अमीर मंत्री कौन है? आंसर हो जाएगा चंद्रशेखर पेम्मासानी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, वर्ष 2024 में किसे तीसरी बार भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि एनएसए पद पर नियुक्त किया गया है? अजीत डोभाल। अगला क्वेश्चन, मई 2024 के लिए ICC player of the month पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? आंसर हो जाएगा गुडाकेश मोती पुरुष में और चमारी अट्टापट्टू महिला में इनको यह पुरस्कार मिला है। अगला क्वेश्चन, ग्लोबल कार्बन प्रोजेक्ट के अनुसार नाइट्रस ऑक्साइड के उत्सर्जन में निरंतर वृद्धि में भारत का कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है। ठीक है, टॉप तीन देख लेते हैं, चीन नंबर एक पे, भारत नंबर दो पे, अमेरिका नंबर तीन पर। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत ने किस देश के साथ स्थानीय मुद्रा निपटान प्रणाली प्रारंभ की है, जिसका शॉर्ट में बोलेंगे हम एल सी एस एस शुरू की है? संयुक्त अरब अमीरात। विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस 2024 कब मनाया गया? 15 जून को। थीम क्या है? आपात स्थिति में वृद्ध व्यक्तियों पर स्पॉटलाइट। इंग्लिश में होगा spotlight on older person in emergencies. Next है, किसे प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? पी के मिश्रा। अगला question, three star grand prix प्रतियोगिता 2024 जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी? श्रुति वोहरा। अगला क्वेश्चन, जून 2024 में पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा का उद्घाटन किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा किया गया? मध्य प्रदेश।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन रिवीजन का। जून 2024 में उत्तराखंड राज्य के जोशीमठ नगर और कोशिया कुटोली तहसील का नाम बदलकर क्या किया गया है? आंसर हो जाएगा ज्योतिर्मठ और कैंची धाम। नेक्स्ट है, जून 2024 में वकर उज जमान किस देश के सेना प्रमुख बने हैं? बांग्लादेश। संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन के अनुसार वर्ष 2023 में 23 से मई 2024 तक लगभग कितने लोग विस्थापित अवस्था में रहे हैं? 120 मिलियन। जून 2024 में किस देश में महारानी एलिजाबेथ की तस्वीर वाले पुराने बैंक नोटों को बदलकर राजा चार्ल्स तृतीय की तस्वीर वाले नोट शुरू किए गए हैं? ब्रिटेन। जून 2024 में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने मंगल ग्रह पर बर्फ़ की खोज की है? यूरोप की स्पेस एजेंसी ईएसए। ये आप सभी को ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको पिछले कल के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पंद्रह क्वेश्चन थे उनका कोई रिवीजन करवा दिया। तो चलिए हम शुरू कर लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। उस उससे पहले आपको बता देता हूँ कि आप मेरा mobile application Ravi study GK ज़रूर इंस्टॉल कर लेना अपने फ़ोन में, ठीक है। इससे क्या होगा कि जो आपको मैं पढ़ाऊँगा डेली शाम को आप एप्लीकेशन में जाके टेस्ट लगा सकते हो। तो चलिए शुरू कर लेते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जून 2024 में किसने फिर से दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? राइट आंसर हो जाएगा option D, Cyril Ramaphosa. Friends, ये है फोटो सिरिल रामाफोसा की। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। सिरिल रामाफोसा को एक बार फिर से दक्षिण अफ्रीका का राष्ट्रपति चुना गया है। सिरिल रामाफोसा अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष भी हैं। उन्हें कुल दो सौ बयासी वोट मिले हैं। उन्होंने 15 फरवरी 2018 को पहली बार राष्ट्रपति पद की शपथ ली थी। दक्षिण अफ्रीका के उन्नीस सौ छियानवे के संविधान के अनुसार देश के राष्ट्रपति का चुनाव देश की संसद द्वारा किया जाता है। अगर हम बात करें यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका की, दक्षिण अफ्रीका जो है अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। इसकी तीन राजधानियाँ हैं। एक है प्रिटोरिया जो कि कार्यकारी राजधानी है, दूसरी है केप टाउन जो कि विधायी राजधानी है, और तीसरी है ब्लोमफोंटेन, यह है न्यायिक राजधानी। मुद्रा की अगर हम बात करें, दक्षिण अफ्रीकी रैंड यहाँ की मुद्रा है। राष्ट्रपति फिर से बन गए हैं सिरिल रामाफोसा। फ्रेंड्स, मैं आपको ना लोकेशन दिखा देता हूँ वर्ल्ड मैप के ऊपर दक्षिण अफ्रीका की। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ ये है वर्ल्ड मैप आपके सामने, और सबसे पहले आप ये देखिए कि हमारा प्यारा भारत कहाँ पे है। ये हमारा प्यारा भारत, और यहाँ से आप रिलेट करिए अफ्रीका महाद्वीप में, तो यहाँ पे आपको एक देश दिखाई देगा। ये जो पीले रंग का आपको देश दिख रहा है ना, ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप में, यही है दक्षिण अफ्रीका। मैं मैं आपको जूम करता हूँ ताकि आपको चीज़ों को समझने में आसानी रहे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने मैंने जूम किया है, तो आप ये देख सकते हो ये हमारा प्यारा भारत है, और यहाँ पे आपको जो देश दिख रहा है ना पीले रंग का, यही है साउथ अफ्रीका यानी कि दक्षिण अफ्रीका। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने आपको ये तो बता दिया कि जो सिरिल रामाफोसा है ना, ये दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति बने हैं फिर से, ठीक है। लेकिन अगर हम बाकी के ऑप्शन डिस्कस करें तो बाकी के नाम भी आपको जाने पहचाने लग रहे होंगे, तो वो कैसे? अगर हम बात करें क्लाउडिया शिनबाम की, तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो क्लाउडिया शिनबाम है ये मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और अगर हम बात करें गीतानस नौसेदा, गीतानस नौसेदा लिथुआनिया के राष्ट्रपति बने हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और अगर हम बात करें टू लैम की, टू लैम जो है ये वियतनाम के नए राष्ट्रपति बने हैं।
जितने भी आपको मैं एडिशनल फैक्ट बता रहा हूँ ना, सभी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हमारा question, a fly on the RBI wall नामक पुस्तक की लेखिका कौन है? राइट आंसर हो जाएगा option C Alpana Kelawala. Alpana Kelawala a fly on the RBI wall पुस्तक की लेखिका है, ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम समझें, अल्पना किलावाला द्वारा लिखित a fly on the RBI wall नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है। A fly on the RBI wall Alpana के आरबीआई में बिताए गए कहानियों का संग्रह है। पूर्व पत्रकार अल्पना किलावाला ने 25 वर्षों तक आरबीआई के संचार कार्य का नेतृत्व किया था। फ्रेंड्स, ये है फोटो अल्पना किलावाला की। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जून 2024 में भारत आईओआरए यानी कि भारत हिंद महासागर रिम एसोसिएशन क्रूज पर्यटन सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भारत का शहर नई दिल्ली में यहाँ पर आयोजित हुआ है। डिटेल में अगर हम समझें, दो दिवसीय भारत आईओआरए क्रूज पर्यटन सम्मेलन नई दिल्ली में संपन्न हुआ है। सम्मेलन में Indian Ocean Rim Association, Bangladesh, Kenya, Madagascar, Maldives, Mozambique, Sri Lanka, दक्षिण अफ्रीका, सेशल्स और तंजानिया सहित आईओआरए सदस्य देशों के अधिकारियों और विशेषज्ञों ने भाग लिया है। चर्चा में बुनियादी ढांचे के विकास, नियामक मुद्दों, सतत पर्यटन, रोजगार सृजन, महिलाओं को शामिल करने और व्यापार के अवसरों आदि पर चर्चा की गई है। अगर फ्रेंड्स हम यहाँ पे बात करें आईओआरए की यानी कि भारतीय महासागर रिम एसोसिएशन की, एक गतिशील अंतर सरकारी संगठन है जिसका उद्देश्य हिंद महासागर क्षेत्र में क्षेत्रीय सहयोग और सतत विकास को मजबूत करना है। अगर हम बात करें इसकी स्थापना कब हुई थी, 7 मार्च उन्नीस सौ संतानवे को स्थापना हुई थी। मुख्यालय मॉरिशस में है। महासचिव हैं सलमान अल फारसी। और आपको बताना चाहता हूँ वर्तमान में आईआरओ के 23 सदस्य देश और 11 संवादात्मक देश शामिल हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जून 2024 में भारतीय सेना को नागास्त्र वन आत्मघाती ड्रोन का पहला बैच प्राप्त हुआ है, इसे किसके द्वारा निर्मित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा option A Economic Explosive Limited. कहाँ पर है ये? महाराष्ट्र में। आपको बताना चाहता हूँ जून 2024 में भारतीय सेना को जो नागास्त्र वन आत्मघाती ड्रोन का जो पहला बैच मिला है, इसे विकसित किया है इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड यानी कि ईईएल महाराष्ट्र ने। डिटेल में अगर हम इस क्वेश्चन को समझें, भारतीय सेना ने स्वदेशी रूप से विकसित आत्मघाती ड्रोन की अपनी पहली खेप प्राप्त कर ली है, जिसे नागास्त्र वन नाम दिया गया है। सोलर इंडस्ट्रीज़ की सहायक कंपनी इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड द्वारा निर्मित नागास्त्र वन एक प्रकार का लोइटरिंग म्यूनेशन है। लगभग 9 किलोग्राम वजन वाले यह ड्रोन 2 मीटर के दायरे में सटीक निशाना लगाने के लिए जीपीएस सक्षम मार्गदर्शन प्रणाली से लैस है। 30 मिनट की क्षमता और 30 किलोमीटर तक की रेंज के साथ नागास्त्र वन एक किलोग्राम का वारहेड ले जा सकता है। अगर हम बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे भारतीय सेना की, तो आपको बताना चाहता हूँ भारतीय सेना की स्थापना 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे को हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है और थल सेना अध्यक्ष हैं लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी, ये आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य में स्थित स्मृति वन भूकंप स्मारक संग्रहालय को यूनेस्को के प्रिक्स वर्सेलेस पुरस्कार 2024 के लिए चुना गया है? राइट आंसर हो जाएगा option C, Gujarat. Important point से क्वेश्चन को अगर हम समझें, यूनेस्को ने गुजरात के भुज में स्मृतिवन भूकंप स्मारक संग्रहालय को प्रतिष्ठित प्रिक्स वर्सेलेस पुरस्कार के तहत दुनिया के सात सबसे खूबसूरत संग्रहालयों में सूचीबद्ध किया है। भुज के स्मृतिवन भूकंप संग्रहालय को चीन के चेंगदू में ए फोर आर्ट म्यूजियम और मिस्र की गीज़ा में ग्रैंड इजिप्टियन म्यूजियम के बाद तीसरे स्थान पर रखा गया है। स्मृतिवन भूकंप स्मारक संग्रहालय का उद्घाटन 28 अगस्त 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया था। इस स्मारक पर उन लोगों के नाम अंकित है जिन्होंने 2001 में आए भूकंप में अपनी जान गंवाई थी। आगे अगर मैं आपको बताऊं गुजरात के बारे में, तो गुजरात की स्थापना हुई थी 1 मई 1960 को। राजधानी है गांधीनगर। मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल हैं, राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत। फ्रेंड्स, आपको मैं जितनी भी एडिशनल फैक्ट बताता हूँ ना, सभी फैक्ट आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व मरुस्थलीकरण एवं सूखा रोकथाम दिवस 2024 कब मनाया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी, 17 जून को। डिटेल में अगर हम समझें, विश्व मरुस्थलीकरण एवं सूखा रोकथाम दिवस हर साल 17 जून को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य मरुस्थलीकरण और सूखे की उपस्थिति के बारे में जागरूकता बढ़ाना, मरुस्थलीकरण को रोकने और सूखे से उबरने के तरीकों पर प्रकाश डालना है। देखो फ्रेंड्स, कोई भी जो दिवस वाला क्वेश्चन होता है उसकी थीम काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ विश्व मरुस्थलीकरण एवं सूखा रोकथाम दिवस 2024 की थीम है भूमि के लिए एकजुट, हमारी विरासत हमारा भविष्य। इंग्लिश में क्या होगा? United for land, our legacy our future. इस दिन को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा उन्नीस सौ पंचानवे में घोषित किया गया था। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे आपको ये तो बता दिया कि 17 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है, विश्व मरुस्थलीकरण एवं सूखा रोकथाम दिवस। अगर हम बाकी के ऑप्शन डिस्कस करें तो फ्रेंड देखो, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो 14 जून होता है ना, इस दिन मनाया जाता है विश्व रक्तदाता दिवस। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और अगर हम बात करें 12 जून की, तो 12 जून को मनाया जाता है विश्व बाल श्रम निषेध दिवस। और इसी के साथ अगर हम बात करें 11 जून की, तो 11 जून को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जून 2024 में लॉन्च हुई पुस्तक I have I have the streets a Kutty cricket story किसकी आत्मकथा है? एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि आत्मकथा वाला जो क्वेश्चन होता है ना, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा option A, R Ashwin. Important point से समझते हैं इस क्वेश्चन को। अनुभवी क्रिकेटर रविचंद्रन अश्विन और लेखक सिद्धार्थ मोंगा द्वारा लिखित I have the streets a Kutty cricket story का विमोचन किया गया है। आत्मकथा में रविचंद्रन अश्विन की स्वास्थ्य संबंधी शुरुआती चुनौतियों उनके मध्यम वर्गीय परिवारों से मिले अटूट समर्थन और चेन्नई के क्रिकेट केंद्रित समुदाय के परिपक्व होने की खुशी का वर्णन किया गया है। सैंतीस साल की उम्र में अश्विन ने सात सौ चौवालीस अंतर्राष्ट्रीय विकेट और 4000 से अधिक रन के प्रभावशाली प्रदर्शन के साथ खेल के महान खिलाड़ियों में अपना नाम दर्ज किया है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने आपको ये तो बता दिया कि जो आर अश्विन है, भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी, इन, इनकी आत्मकथा है I have the streets a Kutty cricket story, ठीक है। बाकी अगर हम ऑप्शन डिस्कस करें फ्रेंड्स, ये सभी के सभी नाम आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट लग रहे होंगे। क्यों लग रहे हैं यह मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं सुरेश रैना क्रिकेटर की, ठीक है। इनकी आत्मकथा का नाम है बिलीव, ठीक है। ये सभी के सभी जो हैं 2024 के हैं। एग्जाम में पूछा जाएगा कि बताओ किस क्रिकेटर की आत्मकथा है बिलीव, आप बोलोगे सुरेश रैना की। और अगर हम बात करें जयदीप मुखर्जी की, तो जयदीप मुखर्जी जो है फ्रेंड्स ये टेनिस खिलाड़ी हैं, ठीक है। और इनकी आत्मकथा लॉन्च हुई है जिसका नाम है क्रॉस कोर्ट, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और अगर हम बात करें अमृत माथुर की, अमृत माथुर की आत्मकथा लॉन्च हुई है जिसका नाम है pitch side my life in Indian cricket, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूँ pitch side my life in Indian cricket, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जून 2024 में चंद्रयान वन मिशन के निदेशक रहे श्रीनिवास हेगड़े का इकहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है। यह मिशन किस वर्ष लॉन्च किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वर्ष 2008 में लॉन्च किया गया था चंद्रयान वन मिशन। डिटेल में अगर हम समझें, भारत के पहले चंद्रमा मिशन चंद्रयान वन के मिशन निदेशक रहे श्रीनिवास हेगड़े का बेंगलुरु में निधन हो गया है। श्रीनिवास हेगड़े ने तीन दशकों उन्नीस सौ अठहत्तर से 2014 से अधिक समय तक भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के साथ काम किया था। चंद्रयान वन मिशन को 2008 में लॉन्च किया गया था, यह आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, वैश्विक पवन दिवस 2024 यानी कि वर्ल्ड विंड डे 2024 कब मनाया गया है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए 15 जून को। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं इस क्वेश्चन को हम। वैश्विक पवन दिवस हर वर्ष 15 जून को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य पवन ऊर्जा के महत्व और उसकी संभावनाओं के बारे में जागरूकता फैलाना है। 2007 में यूरोपीय पवन ऊर्जा संघ ने पहला पवन दिवस आयोजित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय के नए मंत्री कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा option B Chirag Paswan. Detail में अगर हम समझें इस क्वेश्चन को, बिहार में लोक जनशक्ति पार्टी के प्रमुख हाजीपुर के सांसद चिराग पासवान को मोदी कैबिनेट 3.0 में शामिल किया गया है। चिराग पासवान को खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय मिला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 9 जून को नई सरकार के लिए इकहत्तर मंत्रियों के साथ शपथ ली है। इनमें से 30 को कैबिनेट मंत्री, 5 को स्वतंत्र प्रभार और राज्य मंत्री और 30 और 36 को राज्य मंत्री बनाया गया है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, तीन दिवसीय रजो उत्सव 2024 किस राज्य में मनाया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ओडिशा राज्य में। डिटेल में अगर हम समझें इस क्वेश्चन को, हर साल ओडिशा में नारीत्व का जश्न मनाने के लिए तीन दिवसीय रजो उत्सव या राजा संक्रांति का आयोजन किया जाता है। इस समय को धरती माता या भूदेवी का मासिक धर्म का काल माना जाता है, जो अपने प्रजनन क्षमता का संकेत है। यह पृथ्वी के जीवन और पुनर्जन्म के नवीकरणीय से संबंधित है। इस अवधि के दौरान पृथ्वी के प्रति सम्मान के प्रतीक के रूप में सभी कृषि कार्य संरक्षित रहते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे ओडिशा की, तो इसकी स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1936 को। राजधानी भुवनेश्वर है, मुख्यमंत्री हैं मोहन चरण माझी और राज्यपाल हैं रघुवर दास। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जून 2024 में मंगल ग्रह पर खोजे गए तीन क्रेटरों में से एक का नाम मुरसान रखा गया है, यह किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश में स्थित है मुरसान जगह। डिटेल में अगर हम समझें, मंगल ग्रह पर तीन क्रेटर खोजे गए हैं, इनमें से एक का नाम मुरसान रखा गया है। काशी हिंदू विश्वविद्यालय के पूर्व शोध छात्र भौतिकी शोध प्रयोगशाला के निदेशक डॉक्टर अनिल भारद्वाज की जन्मस्थली हाथरस जनपद के मुरसान कस्बे में है। यही वजह है कि इसका नाम भी मुरसान रखा गया है। अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ आईएयू ने तीनों क्रेटरों के नाम लाल क्रेटर, मुरसान क्रेटर और हिल्सा क्रेटर रखने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। आगे अगर हम समझें, उत्तर प्रदेश की बात हुई है यहाँ पे, तो 24 जनवरी 1950 को स्थापना हुई थी। राजधानी लखनऊ है, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जून 2024 में पवन कल्याण किस राज्य के नए उप मुख्यमंत्री बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा option A, Andhra Pradesh. Friends, ये है फोटो पवन कल्याण की। डिटेल में अगर हम समझें, टॉलीवुड सुपरस्टार और जनसेवा पार्टी के प्रमुख पवन कल्याण ने 2024 के विधानसभा चुनाव में आंध्र प्रदेश के पीथापुरम सीट पर भारी बहुमत से जीत हासिल की है। उनकी पार्टी के शानदार प्रदर्शन के बाद उन्हें राज्य का उप मुख्यमंत्री बनाया गया है। इसके अलावा पवन कल्याण को पंचायती राज एवं ग्रामीण विकास, पर्यावरण एवं वन तथा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री बनाया गया है। उप मुख्यमंत्री का पद राज्य के कैबिनेट मंत्री के समकक्ष माना जाता है। बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे हम आंध्र प्रदेश की स्थापना हुई थी एक नवंबर 1956 को। राजधानी इसकी है अमरावती, ये आपको ध्यान रखना है। राज्यपाल एस अब्दुल नज़ीर है, मुख्यमंत्री हैं एन चंद्रबाबू नायडू। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारतीय तैराकों लिखित एसपी और धिनिधि देसिंघु ने सिंगापुर राष्ट्रीय तैराकी चैंपियनशिप 2024 में कौन सा पदक जीता है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, कांस्य पदक जीता है। डिटेल में अगर हम समझें, तैराकी में भारत के लिखित एसपी और धिनिधि देसिंघु ने सिंगापुर राष्ट्रीय तैराकी चैंपियनशिप 2024 में दो कांस्य पदक जीते हैं। शीर्ष तैराक लिखित एसपी ने पुरुषों के 100 मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक स्पर्धा में एक मिनट और दो सेकंड के समय के साथ कांस्य पदक जीता। उसी के साथ अगर हम बात करें, धिनिधि देसिंघु ने महिलाओं की 200 मीटर फ्री स्टाइल स्पर्धा में दो मिनट पाँच सेकंड का समय लेकर कांस्य पदक अपने नाम करा है।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, टेस्ट एटलस के अनुसार दुनिया के 10 सर्वश्रेष्ठ आम व्यंजनों की सूची में भारत के आमरस को कौन सा स्थान मिला है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पहला स्थान मिला है। डिटेल में अगर हम समझें, पके आम से बना एक पारंपरिक भारतीय व्यंजन आमरस जून 2024 के लिए शीर्ष 10 आम व्यंजनों की टेस्ट एटलस सूची में शीर्ष पर है, जो भारत की समृद्ध पाक विरासत को दर्शाता है। आमरस के साथ साथ भारत की आम की चटनी को पांचवा स्थान मिला है। टॉप तीन देख लेते हैं। आमरस भारत का नंबर एक पे रहा है, थाईलैंड का जो सिटकी मैंगो राइस है ये नंबर टू पे और फिलीपींस का मैंगो सॉर्बेट नंबर तीन पर रहा है। फ्रेंड्स, ये आपको मैंने आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिए। वीडियो का जो पहला फेज़ है ये कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट फेज़ में मैं आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर में टॉप टेन क्वेश्चन करवाने वाला हूँ आज आर्ट एंड कल्चर के। तो चलिए हम शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, मई 2024 में पुरातत्वविदों ने किस राज्य के मंगलुरु शहर में रॉक कला का पहला साक्ष्य खोजा है? आंसर हो जाएगा कर्नाटक। अगला है, अरटारा 24 ललित कला प्रदर्शनी और प्रतियोगिता कहाँ पर आयोजित की गई है? संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में। नेक्स्ट है, राजा रवि वर्मा का एक जयंती पर प्रतिष्ठित पेंटिंग इंदुलेखा की वास्तविक प्रति का अनावरण कहाँ पर हुआ है? केरल के त्रावणकोर में। भारत की लोक कला और जनजातीय परंपराओं को दर्शाने वाली प्रदर्शनी स्वदेश का आयोजन कहाँ पर किया गया? संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में। विश्व विरासत दिवस 2024 कब मनाया गया? 18 अप्रैल को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारतीय ऐतिहासिक अभिलेख आयोग द्वारा अपनाया गया नया आदर्श वाक्य क्या है? यत्र इतिहासम भविष्यम संरक्षिता। चौंतीसवां सेंग खीलंग महोत्सव 2024 कहाँ पर आयोजित किया गया है? मेघालय के वाहियाजेर में। तीन दिवसीय सेतो मच्छिंद्रनाथ यात्रा 2024 कहाँ आयोजित हुई है? नेपाल के काठमांडू में। संगीतमय नृत्य कार्यक्रम Tagore on the Padma boat का आयोजन किस देश में किया गया? बांग्लादेश। नेक्स्ट है, बिवसागो उत्सव 2024 किस राज्य में मनाया गया? असम में। फ्रेंड्स, ये टॉपिक वाइज करंट अफेयर के टॉप टेन जो मैंने आपको आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चन कराया ये कंप्लीट हो गया। अब थर्ड फेज स्टार्ट हो जाता है इस वीडियो का। इसमें आपको मैं डेली जीके बूस्टर में आज Polity के मौलिक अधिकार से जुड़े हुए टॉप टेन क्वेश्चन करवाने वाला हूँ, जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? भाग तीन में। भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकारों का वर्णन कहाँ पर है? अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35। संविधान के किस अनुच्छेद में कानून का समान संरक्षण प्रावधानित है? आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 14। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार निहित है? अनुच्छेद 25 से 28। आपातकाल के दौरान भी कौन सा मौलिक अधिकार निलंबित नहीं किए जा सकते? आंसर हो जाएगा जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार, यानी कि अनुच्छेद 20 और 21।
भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता को समाप्त करता है? अनुच्छेद सत्रह। मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? अनुच्छेद चौबीस। मौलिक कर्तव्यों को भारत के संविधान में की संशोधन अधिनियम द्वारा शामिल किया गया था। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब खत्म किया गया? उन्नीस सौ अठहत्तर में संविधान का जो चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था इसके द्वारा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध किससे है? धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार से। फ्रेंड्स, ये वीडियो हो गई है कंप्लीट। मैंने आपको कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराने की कोशिश करी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लगी है। ठीक है फ्रेंड्स, अब आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आप सभी ने कमेंट बॉक्स में देना। लास्ट में आपको मैं बताऊंगा कि आप Ravi Sir की जो eBooks हैं वो कैसे बाय कर सकते हो। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आप सभी के लिए टेस्ट का ये है, जून 2024 में किसने फिर से दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? चार ऑप्शन है आपके पास। दूसरा क्वेश्चन है टेस्ट का, विश्व मरुस्थलीकरण एवं सूखा रोकथाम दिवस 2024 कब मनाया गया? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। और आपको बताना चाहता हूँ Current Affairs की अगर आपको eBOOK चाहिए, जीके, Polity, History, किसी भी Subject की अगर आपको eBOOK चाहिए तो उसके लिए हमारी वेबसाइट है जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com. इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहाँ पे आपको ऑल Subject की बुक मिल जाती है। मतलब कम टाइम में आप किसी भी exam की तैयारी कर सकते हो हमारी eBOOK के द्वारा। ठीक है, आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा Current Affairs by Ravi Telegram पे। ठीक है, इसे आप ज्वाइन कर लेना। साथ में ही mobile application Ravi study GK को ज़रूर इंस्टॉल कर लेना। यहाँ पे आपको फ्री टेस्ट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे जाके आप फ्री टेस्ट लगा सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, और वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना आप सभी। और आपको एक और गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ कि अभी जो यूपीएससी का जो एग्ज़ाम हुआ था प्रीलिम्स का, उसमें 25 से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली हमारी ना मतलब वीडियो से पूछे गए हैं। ठीक है, मैं आपको ना Telegram पे शो करवा दूंगा। कल की वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी, वहाँ पे मैं आपको बता दूंगा कि कौन से क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे गए हैं। ठीक है, ये पहली बार मतलब ये बिल्कुल यकीन से बाहर है कि यूपीएससी के एग्ज़ाम में ना हमारे वीडियो से क्वेश्चन आ रहे हैं। ठीक है, तो आपको मैं कल प्रूफ दूंगा। ठीक है, तो कल वाली वीडियो भी आप ज़रूर देखना और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना फ्रेंड्स। ठीक है, मैंने बहुत मेहनत करी थी, बेस्ट कंटेंट आप सभी के सामने रख कर। ठीक है, सबसे ज़्यादा आपको मैंने पंद्रह क्वेश्चन करवाए। उसके बाद फ्रेंड्स मैंने आपको टॉपिक वाइज भी पढ़ाया और उसके बाद जीएस भी पढ़ाया और सब कुछ डिटेल में पढ़ाया। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना। तो चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.